Hey everyone, welcome to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका educator Aman Sharma. I hope आप सब लोगों तक मेरी बुक पहुंच गई होगी। Thank you for making it a best seller on Amazon in UPSC CSE category. And आप लोगों ने बुक को काफ़ी हद तक देख लिया होगा। तो बुक के अंदर 5 सेक्शन में डिवाइडेड है। फर्स्ट सेक्शन अकाउंटिंग प्रिंसिपल है। अकाउंटिंग प्रिंसिपल ही आप मेरे साथ कवर अप कर रहे हो, और अगर आपने अभी तक ये बुक परचेज नहीं करी है तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। बुक के अंदर मैंने बहुत ही बोलते ना संक्षिप्त में सारी चीज़ें लिख दी हैं अकाउंटिंग के लिए, इंडस्ट्रियल रिलेशन, लेबर लॉज और बाकी सारी चीज़ों के लिए। हम लोग इस बुक के हिसाब से मैंने जो यहाँ पे लेक्चर सीरीज है उसके चैप्टर्स क्रिएट किए हैं, जिससे कि जिनके पास ये बुक हो उनके लिए समझना और भी ज़्यादा आसान हो जाए। पिछला आपने मेरा लेक्चर देखा होगा, वो था आपके लिए लेक्चर नंबर 1, जहां पर हम लोगों ने basics of accounting principles को कवर अप किया था। ये हमारा लेक्चर 1 का ही एक कंटिन्यूएशन पार्ट होने वाला है, इसलिए इसका जो टाइटल है वो भी लेक्चर 1 ही मैंने रखा है। लेक्चर 1 पार्ट 2 होने वाला है, क्योंकि आपको याद होगा लेक्चर नंबर 1 के अंदर मैंने बोला था कि जो एसेट और लायबिलिटी वाला जो पोर्शन है ना, वो हम लोग अपनी अगली क्लास में कवर अप करेंगे। ठीक है, तो पिछली क्लास में हम लोगों ने जो जो चीज़ें कवर अप करी थी वो थी ये वाली कि भाई अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, financial accounting, cost accounting, management accounting क्या होती है। फिर ये अलग अलग ब्रांचेज ऑफ अकाउंटिंग के बारे में हम लोगों ने कवर अप किया था। मैंने आपको एंटिटी, ट्रांजैक्शंस, असेट और बाकी सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी थी। इसके अंदर हम लोग आज के सेक्शन में असेट्स और लायबिलिटीज के बारे में चीज़ें कवर अप करेंगे। Now what is a asset? चलो आप अपने ऊपर देखो। देखो अकाउंटिंग भी ना, अकाउंटिंग और इकोनॉमी ये दोनों ही ना रिलेटेड पोर्शंस हैं और सब अपनी खुद की लाइफ से जुड़ी हुई चीजें हैं। आप ये देखो कि what are your assets. आप जिस घर में रहते हो वो आपका खुद का खरीदा हुआ है और वो आपके लिए एक असेट है। आपके हाथ में मोबाइल फोन है या लैपटॉप है जिससे आप मेरी वीडियो देख रहे हो, वो आपका एसेट है। बट कुछ चीजों के लिए हम लोग लायबल होते हैं उनके पैसे लौटाने के लिए। वो क्या हो जाती है हमारे लिए, वो लायबिलिटीज बन जाती हैं। ठीक है, जो किसी और की चीज है असलियत में वो हमारे लिए लायबिलिटी बन जाती है। तो सिंपली असेट और लायबिलिटी का जो गेम है, अगर हम किसी भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन या किसी भी फर्म या कंपनी के अंडर बात करें या किसी इंडिविजुअल के लिए बात करें, वहां पर भी सिमिलर काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट ही काम करता है। ठीक, सो असेट और लायबिलिटीज हम लोग आज कवर अप करने वाले हैं, फिर उसका डिफरेंस देखेंगे। ये जो बाकी सारी चीजें हैं ये मैंने आपको बता दिया था। ठीक, चलिए now हाँ जी, so what are assets? Assets क्या होते हैं? Simply assets are company economic resource. एक कंपनी के इकोनॉमिक रिसोर्स जिनको आप मॉनेटरी टर्म्स में डिफाइन कर सकते हो। जैसे अगर कंपनी की मान लो कोई बिल्डिंग है तो उस बिल्डिंग की कोई ना कोई वैल्यूएशन होगी, या कंपनी के पास मान लो कुछ कार्स हैं, उनकी कोई वैल्यूएशन होगी, या कंपनी ने मान लो गोल्ड में कुछ एसेट रखा हुआ है तो उस गोल्ड की कुछ वैल्यूएशन होगी, उसको आप इन मॉनेटरी टर्म डिफाइन कर सकते हो। तो असेट वो कंपनी के इकोनॉमिक रिसोर्स होते हैं जिनको मॉनेटरी टर्म में हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं। Assets are valuable goods that a company uses in its operation. पिछले लेक्चर में मैंने आपको ब्लिंकिट का एग्जांपल दिया था। मान लो ब्लिंकिट के पास अपने खुद के ट्रक्स हैं, जिन ट्रक्स की मदद से वो एक जगह से दूसरी जगह अपने ग्रोसरी आइटम्स और बाकी सारे सामान लेकर जाते हैं। तो वो जो ट्रक्स है उनको जब मॉनेटरी टर्म्स में हम लोग रिप्रेजेंट कर देंगे, वो उस कंपनी के क्या हो जाएंगे, असेट्स हो जाएंगे। नाउ देखो भाई, जब भी हमारे असेट्स है ना, उनको हम लोग दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एक करंट असेट्स, दूसरे नॉन करंट असेट्स। ठीक, दो तरीके से हम लोग इन असेट्स को डिवाइड कर सकते हैं, करंट असेट्स और नॉन करंट असेट्स में। ठीक, now what is a current asset? अगर आप बुक में देखोगे, वैसे भी मैंने आपको सिंपली एक रूल समझाया हुआ है कि करंट एसेट का मतलब क्या है, cash and other assets that are expected to be converted to cash within a year. बहुत सिंपली ये बहुत जल्दी लिक्विडेट किए जा सकते हैं। वो असेट जब चाहो तब वो इजीली लिक्विडेट हो। जैसे जनरल इंडिविजुअल के बारे में बात करें, हमारे देश में इतना सोने गोल्ड को लेकर इतना ज्यादा चलन क्यों है? थोड़ी सी भी इन्वेस्टमेंट होती है, बंदा गोल्ड में इन्वेस्ट कर देता है, बंदा लैंड में इन्वेस्ट कर देता है, जमीन में इन्वेस्ट कर देता है। क्यों? Because it is highly liquid. Within a year अगर एक व्यक्ति चाहे तो उसको एकदम लिक्विड एसेट में कर सकता है, मतलब उसको एकदम से उस चीज के पैसे मिल जाएंगे। तो करंट एसेट सिंपली वो होंगे, वो वाले एसेट्स होंगे जिनको हम कैश के अंदर कन्वर्ट कराने की सोच रहे हैं विद इन अ ईयर। क्योंकि यहां पर हम लोग एक फर्म या एक कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं। ये जो चार्ट है ये एनसीईआरटी का चार्ट है। नॉन करंट एसेट्स होंगे, ये वो एसेट्स हैं, वो प्रॉपर्टी है जो बिजनेस ओन कर रहा है, but it is not easily converted to cash within a year. एक साल के अंदर वो इजीली कैश में कन्वर्ट नहीं हो सकते हैं।
तो इस तरीके से असेट्स को करंट और नॉन करंट में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। ठीक। So what is a current asset? A current asset is an asset that a company holds and can be easily sold or consumed and further led to the conversion of liquid asset. Easily उसको कंज्यूम किया जा सकता है, इजीली उसको कन्वर्ट किया जा सकता है। जो जो लाइन बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना, यही लाइन आपको डायरेक्टली epfo के एग्जामिनेशन में देखने को मिल जाएंगी। एग्जामिनेशन बिल्कुल हार्ड नहीं है। The thing is कि जो जो मैं बोल रहा हूं उनको आप ध्यान से सुनते जाओ, एग्जैक्ट लाइन आपको मिलेंगी। ठीक है। तो current asset is an asset that a company holds and can be easily sold और कंज्यूम्ड और further led to the conversion of liquid asset. एक कंपनी के लिए करंट असेट उसके सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। भाई देखो, हर एक व्यक्ति को डर तो होता है ना कि वो डूब जाएगा, और उस समय पर कुछ ही चीजें काम आती हैं, है ना। तो वो जो लिक्विड इजीली हो जाए वो एक व्यक्ति को स्पेस देते हैं कि व्यक्ति उस पैसे को बेचकर अपने डे टू डे बिजनेस चलाने के लिए, अपने करंट बिजनेस एक्सपेंसेस को निकालने के लिए उस पैसे का इस्तेमाल कर सकता है। Very important. तो करंट एसेट के अंदर क्या क्या चीजें आएंगी, उनका एक सिंपल फॉर्मूला है। Cash, cash equivalents, inventory, accounts receivables, market securities, prepaid expenses या बाकी लिक्विड असेट्स। अगर ये नहीं लिखा है प्लीज इसको लिख लो, इसको लिख लो। अगर आपके पास बुक है तो बुक के अंदर भी इस वाले फॉर्मूले को आप लोग लिख सकते हो। तो कुछ चीजें तो मैं आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा कराऊंगा ही ना, है ना, नहीं तो आपको मजा कैसे आएगा। I will definitely tell something good, so ध्यान रखो इन सारी की सारी चीजों का। ठीक, चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं। देखो करंट एसेट्स हम लोग समझ गए, अब नॉन करंट एसेट्स समझते हैं। Non current assets is an asset, it is a kind of asset that the company acquires, invest, पर उसकी जो वैल्यू है उस इन्वेस्टमेंट की वो उस पर्टिकुलर अकाउंटिंग ईयर के अंदर आपके पास नहीं आ रही है। ठीक, उससे जो प्रॉफिटेबिलिटी या उससे चीजें आ रही है वो विद इन अ ईयर नहीं आ रही है। These type of investments last for long and cannot be easily liquidated into cash and can generate economic benefit to the company for more than a year. एक साल के अंदर अंदर ये कैश में कन्वर्ट नहीं होती हैं। They are not converted into cash within a year. ठीक, and they can generate economic benefit to the company for more than a year.
एक साल से ज्यादा के इकोनॉमिक बेनिफिट दे सकती हैं। जैसे company capitalizes the cost of the asset और investment for a long time rather than evaluating it within the year of purchase of the asset. उसको एक लॉन्ग टर्म मोटिव से कंपनी उसका इस्तेमाल करती है। Non current asset appears in the balance sheet of the company. देखो बैलेंस शीट के अंदर तो करंट और नॉन करंट ये दोनों ही आएंगे। जब हम लोग ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस वाले चैप्टर करेंगे मैं आपको एक एक चीज समझाऊंगा कि किस तरीके से आएंगी सारी की सारी चीजें। Now moving on, आपको कुछ ना फॉर्मूले रिमेंबर करने हैं, ठीक है। जैसे करंट रेशियो क्या होगा, what is current ratio? Current asset divided by current liabilities. चलो इनको ना बाद में करेंगे, इनको थोड़ा सा बाद में करेंगे। इससे पहले हम लोग समझ लेते हैं liabilities. Let us understand liabilities, और उसके बाद फिर ये वाली जो चीजें मैं आपके साथ बता रहा था ना, वो वाली चीजें हम लोग कवर अप कर लेंगे। एंड I hope अभी तक आप में से किसी को भी कोई भी इश्यू नहीं आ रहा होगा। देखो भाई, जैसे हम लोगों ने असेट्स को डिवाइड किया, उसी तरीके से हम लोगों ने लायबिलिटीज को भी करंट लायबिलिटी और नॉन करंट लायबिलिटीज में हम लोगों ने डिवाइड कर दिया। This is how you classify liabilities. Now simple चीज क्या है लायबिलिटी के अंदर, देखो जो भी पूरा गेम चल रहा है वो विद इन अ ईयर का चल रहा है, ये अपने ब्रेन में रख लो। करंट नॉन करंट, चाहे वो असेट है या लायबिलिटीज हैं, एक साल के अंदर हो रही हैं, एक साल के बाहर हो रही हैं, उसके ऊपर चीजें डिपेंड कर रही हैं। Current liabilities are an enterprise's obligations या उस कंपनी के डेट जो कि विद इन अ ईयर due हैं, with in a year due हैं, वो सारे के सारे डेट, वो सारे के सारे कर्ज जिनको एक साल के अंदर अंदर आपको चुकाना है, वो सारे आपके करंट लायबिलिटी का पार्ट आएंगे। Moreover current liabilities are settled by the use of current asset. अब देखो करंट एसेट भी आप एक साल के अंदर लिक्विडेट कर पा रहे हो, जैसे आपने कोई नई इन्वेंट्री करी उसको आप लिक्विडेट कर पा रहे हो, उसकी मदद से आप इन करंट लायबिलिटीज को ही बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। अब ये करंट असेट्स की मदद से नई करंट लायबिलिटी या कैश भी क्रिएट किया जा सकता है। याद रखना, the average amount of current liability is an important component जिससे कि एक कंपनी की शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी मेजर की जा सके, ठीक है, कि भाई करंट लायबिलिटीज कंपनी के पास कितनी है, भाई उसी से ही पता लगता है कि एक कंपनी, एक फर्म कितनी स्ट्रांग है, कितनी उसके अंदर विल है, कितनी ताकत है, कितनी वो मार्केट के अंदर एक वैल्यू रखती है, ठीक है, क्लियर। अब देखो करंट एसेट को करंट लायबिलिटी से अगर डिवाइड कर देते हैं, current asset divided by current liability, तो ये हमें निकलता है एक रेशियो जिसको हम लोग बोलते हैं करंट रेशियो। याद रहेगा आपको, याद रखना, ये लिख लो, ठीक। Current asset divided by current liabilities equals to current ratio, easy. दूसरा, जब हम लोग करंट एसेट में से इन्वेंट्री माइनस कर देंगे which is divided by current liabilities, current assets में से हम लोग हमारी इन्वेंट्रीज माइनस कर देंगे। इन्वेंट्रीज मतलब जो सामान हम लोगों ने बना लिया है, जो कंपनी वो गुड्स मैन्युफैक्चर कर रही है, उसमें से अगर हम लोग करंट लायबिलिटी को ऐसे करके डिवाइड कर देंगे तो हमारे सामने जो रेशियो आएगा उसको हम बोलेंगे QR, that is known as quick ratio, ये वाला, ठीक। Cash and equivalent of cash which is divided by current liabilities. यहां पे सिर्फ और सिर्फ कैश या उसके इक्विवेलेंट वाली चीजें करंट लायबिलिटी से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारे सामने आ जाएगा क्या, ये बन जाएगा हमारे लिए CR, the cash ratio. ये देख लो ध्यान से, सबने कर लिया, इंपॉर्टेंट है भाई पेपर में। देखो यही चीज है जो मैं आपको पीछे बता रहा था ना, करंट रेशियो, क्विक रेशियो, तो ये यहां पर आपका कवर हो गया। ठीक है गाइस, नेट वर्किंग कैपिटल जब हम किसी भी कंपनी की निकालते हैं ना कि भाई इसकी नेट वर्किंग कैपिटल कितनी है इस कंपनी की, तो उसके अंदर भी करंट एसेट में से करंट लायबिलिटी माइनस कर देंगे तो हमारे पास एक कैपिटल आ जाएगी, एक अमाउंट आ जाएगा जो कि करंट एसेट का पार्ट होगा, इजी लिक्विडेट होगा। वो बोल देंगे भाई ये इस कंपनी की नेट वर्किंग कैपिटल है, this is the net working capital of this company. Average current asset भी निकाले जा सकते हैं। इसमें क्या करते हैं, करंट ईयर और aggregate year for preceding year को ले लेते हैं, दोनों साल, अभी करंट ईयर को और प्रोसीडिंग पिछले साल का एक एवरेज ले लेते हैं, तो एक एवरेज करंट एसेट हमारे सामने आ जाता है। इस तरीके से निकलता है एवरेज करंट एसेट। तो अभी आपने मेरे साथ करंट रेशियो पढ़ा, क्विक रेशियो पढ़ा, हम लोगों ने दो तरीके के लायबिलिटीज पढ़ ली, हम लोगों ने दो तरीके के असेट्स पढ़ लिए। वैसे लायबिलिटी हमारी रह रही है, ठीक है, अभी हमने सिर्फ और सिर्फ करंट लायबिलिटीज देखी। एक और चीज याद रखना, करंट लायबिलिटीज का ये formula, notes payable, accounts payable, accrued expenses, unearned revenue, current portion of long term debt plus other short term debt, ये सब मिला के आपकी करंट लायबिलिटी बनाते हैं। ये सब मिला के आपके करंट लायबिलिटी बनाते हैं। अकाउंट्स पेएबल क्या है? They are nothing but the money owed to the manufacturers. भाई बिजनेस में बिना उधारी के काम नहीं चलता, ठीक। और देखो उधारी तो विद इन ईयर ही चुकानी है, इतना लॉन्ग टर्म तो कोई देगा नहीं, कोई बैंक का लोन तो है नहीं, तो अकाउंट्स पेएबल में वो वाली सारी चीजें आती हैं। Accrued accounts, they are the bills which are due to a third party but not payable, for instance wages payable, wage भी तो देनी है थर्ड पार्टी को। Accrued interest incorporates all interest that has been accumulated since previously paid.
जितना आपने अभी तक इंटरेस्ट पे नहीं किया है। बैंक अकाउंट के अंदर जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटीज है, बैंक लोन्स आपको पे करने हैं, आपको डिविडेंड पे आउट करना है, इनकम टैक्स देना है, जो लोग काम कर रहे हैं उनको वेजेस देने हैं, ये सब आपके करंट लायबिलिटी का पार्ट होगा। Clear everyone? These all things are a part of your current liabilities. Clear? चलो moving on. Non current liabilities, ये सारी की सारी लॉन्ग टर्म डेट्स होंगे आपके, लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस होंगे जो कि एक साल बाद के हैं। इनके अंदर ये सारी की सारी चीजें आती हैं, जैसे debentures, bonds, long term loans, deferred tax liabilities, long term lease, pension benefits, deferred revenue. ठीक है, क्लियर? ये सब आपने इकोनॉमी के अंदर ऑलरेडी पढ़े हुए हैं। ठीक, तो these are for the next accounting period, अगले अकाउंटिंग पीरियड के लिए होंगे। These obligations are not due within 12 months. Simple याद रखो, नॉन करंट मतलब एक साल के बाद की कहानी के बारे में मैं और आप मिलकर बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, अब ये कुछ पॉइंट्स हैं। Non current asset are categorized on the balance sheet under the heading of investment, property, plant, equipment, intangible assets. ये सारे के सारे नॉन करंट असेट के अंदर बैलेंस शीट के अंदर आते हैं। Assets are classified according to the segment of the balance sheet. ये कैसे होगा ये हम लोग अपनी अगली क्लास में कवर अप करेंगे। इन्वेस्टमेंट हमेशा नॉन करंट असेट के अंदर आएंगे, सिर्फ तब एक्सपेक्टेड रिटर्न सेम ईयर के अंदर नहीं आ रही है, विद इन the year वाला। Property, plant, land, building, machine, ये सारी की सारी चीजें फिक्स्ड असेट का पार्ट होती हैं। इनटेंजिबल कोई भी चीज तब होती है जिसको आप इजीली मोल्ड नहीं कर सकते, भुला नहीं सकते। ठीक है, intangible assets are goods that have no physical presence, physical presence नहीं है, जैसे शेयर्स की भी कहां होती है। तो intangible assets may also arise from the sale and purchase of business units. Clear? अब I think अब आप पूरी तरीके से असेट और लायबिलिटी के सारे डायग्राम समझ गए हो, आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई हैं, what is asset, what is liability. और ये एक डिफरेंस का ग्राफ है जिसको आप आसानी से देख सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो, difference between asset and liabilities. Already मैं पढ़ा चुका हूं, मन करे तो स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया होगा, नोट्स बना लिए होंगे। ठीक है, ये सब मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं, स्क्रीनशॉट आप लोगों ने ले लिया होगा। यही सारी चीज आपको चैप्टर नंबर 1 के अंदर मिल जाएंगी। तो अगर आप देखोगे ना तो हम लोगों ने अभी chapter number 1, just look at it, ये इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग, ये वाला हम लोगों ने कवर अप कर लिया है। ठीक है, इसके अंदर मैंने देखो आप ध्यान से, मैंने इसी तरीके का पूरा चार्ट डाला हुआ है। अब इसके कुछ एमसीक्यू हैं, इन टोटल 12 एमसीक्यू है बुक के अंदर। इन 12 एमसीक्यू का आप लोग टेस्ट दे सकते हो। अगली वीडियो अपलोड हो जाएगी, उसके अंदर आपका टेस्ट होगा, टेस्ट देना मत भूलना, ठीक है। सोशल सिक्योरिटी की और मॉडर्न इंडिया की वीडियोस इस चैनल पे आ रही हैं, स्पेसिफिकली ईपीएफओ एग्जामिनेशन के लिए ही डिजाइन की गई हैं, तो जरूर देखना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। जुड़ने के लिए धन्यवाद। Bye bye, take care, tata, see you.